तो हेलो गाइस, कैसे हो आप लोग? मुझे लगता हूँ ठीक ही होंगे। तो गाइस फाइनली हमारे boruto का एपिसोड 241 आ चुका है, जो कि थोड़ा एवरेज से अच्छा था। इसे आप वर्थ वॉचिंग कह सकते हो। और आजकल कॉपीराइट का खतरा कुछ ज़्यादा ही बढ़ चुका है, इसलिए डिस्क्रिप्शन में मैंने मेरे बैकअप चैनल का लिंक दिया हुआ है, तो इसलिए प्लीज़ उसे जाके सब्सक्राइब कर लेना। एंड वहाँ पर मैं रीजीरो को एक्सप्लेन कर रहा हूँ, तो इसलिए उसको भी वॉच कर लेना। एंड डिस्क्रिप्शन में मैंने मेरे Instagram का भी लिंक दिया हुआ है, तो वहाँ पर जाके भी फॉलो कर लेना। तो अब बिना टाइम बर्बाद किए जल्दी से वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो एपिसोड की स्टार्टिंग में हम देखते हैं काफ़ी सारे शिप्स को, जो कि एक दूसरे की तरफ फेस करके खड़ी होती है। एक शिप के साइड में होता है हमारा मिजुकागे एंड दूसरी शिप के साइड होता है हमारा आरुमी का बेटा। हम देखते हैं कि मिजुकागे इजारी से कहते हैं कि तुम्हारा कोई चांस नहीं है हमारे आगे जीतने का, इसलिए प्लीज़ सरेंडर कर दो, हम तुम्हें छोड़ देंगे। लेकिन इस चीज़ पर इजारी स्माइल करता है। देन इसके बाद सीन दिखाया जाता है हमें कागुरा का, जिसके पास काफ़ी सारे हिडन मिस्ट के शिनोबी आए होते हैं और वो हमारे कागुरा को बताते हैं वो वॉर के बारे में जो कि अभी चल रहा है। एंड ये सब सुनने के बाद हमारा कागुरा उन सबसे कहता है कि हम पहले हमारे हिडन लीफ के शिनोबीज को सेफ पहुंचा देंगे और इसके बाद ही हम बाकी काम करेंगे, जिस चीज़ पर वो शिनोबीज ना चाहते हुए भी एग्री कर देते हैं। और इसके बाद हमें दिखाई जाती है हमें काफ़ी मस्त सी ओपनिंग। और ओपनिंग के बाद हम देखते हैं सीरन को और उसके आदमी को। सीरन उसके आदमी से कहती है कि तुम्हें कागुरा को संभालना होगा और उस boruto को मैं संभाल लूंगी, तो इसलिए अपना काम पूरा अच्छे से करना। और ये सुनने के बाद ही वो बंदा कर देता है एक समनिंग जुत्सु और वो समन करता है कुछ लीड्स को। ये शायद कुछ कीड़े हैं जो कि सब जगह फैल जाते हैं। हम देखते हैं कि एक हिडन मिस्ट का बंदा कहीं पहरा दे रहा होता है कि तभी उसको वो लीच आके काट लेती है और उसकी आंखें बंद हो जाती है। इसके बाद सीन दिखाया जाता है हैबी इचिगो का, जो कि उन सबको देखकर कह रही होती है तो ये तूफान से आने की पहले की शांति है, अच्छा मैं समझ गई। और इसके बाद हमें दिखाया जाता है कि वो हिडन लीफ का शिनोबी जिसको उस लीच ने काटा था वो उसके ही कॉमरेड्स पर अटैक कर रहा होता है। आसान शब्दों में कहूँ तो वो लीच उन सबको कंट्रोल कर लेती है जिसे भी वो काटती है। बुंटान को भी वो लीच काट लेती है और हमारा कियो उसे नोटिस कर लेता है और कियो उससे कहता है कि तुम्हारी गर्दन पर एक लीच है, लेकिन हमारा कियो काफ़ी धीरे बोलता है, इसलिए उसका असर बुंटान पे भी होने लगता है। देन सीन दिखाया जाता है kawaki का, जिसके साथ भी सेम हो रहा होता है, लेकिन उसकी लीच को भी हमारे मित्सुकी नोटिस कर लेता है। एंड ऐसे ही हर तरफ चल रहा होता है। एंड देन हमें देखते हैं हमारी डैंकी को, जिसके ऊपर भी एक लीच अटैक करने वाली होती है, लेकिन डैंकी सही वक्त पर एक स्प्रे यूज़ कर लेता है, जिस वजह से वो लीच वहीं पे मारी जाती है। इवाबी कहता है लगता है तुम्हें बग्स पसंद नहीं है, लेकिन तभी मेटल ली कहता है शायद ये बग्स कुछ अलग तरीके के हैं, मुझे लगता है कि लोगों को कंट्रोल कर लेते हैं। एंड जैसे ही हमारे डैंकी वगैरह उसकी तरफ देखते हैं तो वो देखते हैं कि उसकी तरफ दो तीन हिडन मिस्ट के शिनोबीज अटैक कर रहे थे और उन सभी को हमारा मेटल ली रोक के रखा था, लेकिन तभी हमारे मेटल ली को गुस्सा आता है और उन सभी को एक लात में ही भगा देता है। एंड देन सीन चेंज होता है एंड हम देखते हैं हमारे कागुरा को, जो कि उसी बंदे से फाइट कर रहा होता है जिसने लीच समन करी थी। वो दोनों आपस में अच्छे से लड़ रहे होते हैं, लेकिन तभी वापस सीन चेंज होता है एंड हम देखते हैं boruto को, जिसकी तरफ सेरन अटैक करती है। हम देखते हैं हमारे boruto को, जिसने अपना शैडो क्लोन बना रखा होता है और सीरन जिसके ऊपर अटैक करती है वो हमारे boruto का शैडो क्लोन होता है और वो शैडो क्लोन डिस्ट्रॉय हो जाता है। हमारा boruto समझ जाता है कि कोई ना कोई आने वाला था, इसलिए उसका शैडो क्लोन ऑलरेडी बना के रखता है। एंड देन इन सब के बाद हम देखते हैं कि हमारा boruto सीरन को नोटिस कर लेता है। सीरन एक के बाद एक हमारे boruto के ऊपर एरो शूट करती रहती है।
लेकिन Boruto जैसे तैसे करके उसके एरो से बच रहा होता है। एंड then हमें सीन दिखाया जाता है कागुरा का। हम देखते हैं कि कागुरा उस बंदे के अटैक से काफ़ी अच्छे से बच रहा होता है। अब वो बंदा हमारे कागुरा पर अटैक करता है, कागुरा उस पर अटैक करता है और तभी वो बंदा हमारे कागुरा को थोड़ा सा उलझा देता है। एंड तभी वो बंदा हमारे कागुरा से कहता है कि अभी तक तुम्हारे साथी Boruto को तो सिरन सामा ने आफ्टर लाइफ में भेज ही दिया होगा। कागुरा को समझ नहीं पाता कि ये सब किस बारे में बात कर रहा है, इसलिए वो उस बंदे को जल्दी से हराकर भागता है Boruto की तरफ। Then scene दिखाया जाता है Boruto का, जिसके हाथ में एक एरो लग ही जाता है। लेकिन हम देखते हैं कि Boruto के हाथ में थोड़ा सा कट लग जाता है, लेकिन फिर भी हमारा Boruto बचने में कामयाब हो जाता है और वो एक कमरे के अंदर जाके छुप जाता है। लेकिन फिर हमें दिखाया जाता है सीरन को, जो कि स्माइल करती है और वो अपने वेपन का एक तार खींचती है और एक साउंड प्रोड्यूस करती है और उस साउंड से हमारी सीरन को पता लग जाता है कि Boruto कहाँ छुपा हुआ है। एंड वो हमारे Boruto के ऊपर अगेन एक एरो शूट करती है और हमारा Boruto बस जस्ट ही उसके एरो से बचता है। और इसके बाद हमारा Boruto भागने की कोशिश करता है, लेकिन हम देखते हैं कि Boruto उसके उस हाथ पर जिस पर एरो लगा था उसको ज़्यादा यूज़ नहीं कर पा रहा होता है, इसलिए वो काफ़ी धीरे भाग पा रहा होता है कि तभी सेरन एक और एरो शूट कर देती है और वो हमारे Boruto को लगने ही वाला होता है कि तभी वहाँ पे कागुरा आ जाता है एंड कागुरा अपनी स्वॉर्ड की हेल्प से Boruto को बचा लेता है। इसके बाद जैसे तैसे करके वो दोनों जाते हैं एक सेफ प्लेस पर और आपस में बातचीत करते हैं कि सेरन के बारे में। हमारा कागुरा Boruto को सेरन की एबिलिटी के बारे में बताता है। वो कहता है कि ये सेरन है, आरुमी की बेटी। इसकी एबिलिटी थोड़ी बहुत एक डॉल्फिन जैसी है या फिर कहीं तो बैट जैसी है। ये साउंड की हेल्प से पता लगा लेती है कि लोग कहाँ पे है। एंड then इसके बाद हमारा कागुरा Boruto का हाथ चेक करता है और वो Boruto को कहता है कि मुझे पता लग गया तुम्हारे हाथ में क्या प्रॉब्लम है, लेकिन चिंता मत करो, ये टाइम के साथ जल्दी हील हो जाएगा। और ये कहकर वो थोड़ा और आगे जाके छुप जाते हैं, लेकिन तभी वहाँ पे सीरन आ जाती है और वो उन सबसे कहती है तुम काफ़ी ज़्यादा ही कमज़ोर हो, तुम छुप रहे हो, लेकिन इसका कोई फ़ायदा नहीं है। लेकिन हम देखते हैं Boruto एंड कागुरा को, जो कि एक प्लान बनाए होते हैं। कागुरा Boruto से कहता है कि मैं अपने स्वॉर्ड की हेल्प से उसे डिस्ट्रैक्ट करके मार सकता हूँ। Boruto भी इस प्लान पर राजी हो जाता है। हम देखते हैं कागुरा एकदम मस्त ओपन में जाता है सीरन पे अटैक करने, लेकिन तभी सीरन उसका एरो शूट कर देती है। हमारा कागुरा उसकी स्वॉर्ड की हेल्प से सीरन के एरो से बचने की कोशिश करता है, लेकिन तभी सीरन कहती है मेरी एबिलिटी इतनी भी कमजोर नहीं है। और ये कहकर वो उसके वेपन की तार खींचती है और हमें पता लगता है कि उसका एरो मूव करता है और वो लग जाता है हमारे कागुरा को और कागुरा नीचे गिर जाता है और तभी बारिश आना भी स्टार्ट हो जाती है। हमारा Boruto कागुरा की तरफ जा ही रहा होता है कि तभी हमारा कागुरा चिल्लाता है और Boruto से कहता है कि दूर रहना, ये इसकी साजिश है, अगर तुम यहाँ पे आओगे तो ये तुम्हें भी शूट करके मार देगी, इसलिए हमारा Boruto जाता नहीं है। लेकिन सीरन बार बार हमारे Boruto को कहती है क्या तुम अपने अलाई को यहाँ मरने दोगी, क्या यही तुम्हें निंजा अकेडमी में सिखाया है? और तभी ये सब सुनकर हमारा Boruto वहाँ पे जल्दी से भागता है। सीरन अगेन हमारे Boruto को सेंस करती है, लेकिन हम देखते हैं कि जैसे ही वो एरो शूट करती है तो वो चूक जाती है और ऐसा इसलिए होता है क्योंकि बाहर चल रहा था थंडरस्टॉर्म, इसलिए उसको आवाज़ अच्छे से आ नहीं रही थी। Boruto हमारे कागुरा को लेता है और वहाँ से एस्केप कर जाता है। Then हम देखते हैं कि एक जगह पर बैठकर हमारे कागुरा एंड Boruto एक प्लान बनाते हैं। कागुरा एंड Boruto कहते हैं कि हम ऐसा ही करेंगे कि तभी सीन शिफ्ट होता है हमें दिखाया जाता है उस बंदे का जिसे हमारे कागुरा ने पेला था।
हमें पता लगता है कि वो सीरन को ढूंढ रहा होता है, लेकिन तभी हमारा कागुरा जोर से आवाज़ लगाता है, सीरन तुम कहाँ पर हो? वैसे हम तुम्हें मार कर गिरा देंगे और तुम्हारे बाप के साथ भी हम यही सेम काम करेंगे। जो सुनकर सीरन को गुस्सा आ जाता है, इसलिए वो उनके सामने आती है और कागुरा के ऊपर एरो से अटैक करती है, लेकिन हमारा कागुरा उसे आसानी से डॉज कर लेता है। देन जल्दी से हमारा boruto जाता है और उसके ऊपर कुछ फ्लैश बॉम्ब्स फेंक देता है, जिस वजह से सीरन को अच्छे से देख नहीं पाती। और मौके का फ़ायदा उठाकर हमारा boruto उसकी तरफ थोड़े बहुत शिरुकेन भी फेंक देता है, लेकिन सीरन उन सबको डॉज कर लेती है। वो दोनों आपस में ऐसे शुरिकेन एंड एरोस पास कर रहे थे कि तभी हमारे boruto का थोड़ा बहुत पैर फिसल जाता है उसके एरो की वजह से और हमारा boruto नीचे गिर जाता है। हम देखते हैं कि सीरन हमारे boruto की तरफ एरो एम करके बैठी थी कि तभी सीरन के पीछे से कागुरा आता है और उसके ऊपर अटैक करके उसे काट देता है। तभी वहाँ पर वो बंदा पहुँचता है और वो वाटर वॉल जुत्सु से उन दोनों को डिस्ट्रैक्ट करके सीरन को वहाँ से ले जाता है। और हमें पता लगता है कि बाकी की बैटल भी शांत हो चुकी है, वो पूरा आइलैंड सेफ हो चुका है एंड ऐसे ही सब ठीक हो जाता है। लेकिन तभी हमें सीन दिखाया जाता है इकादा का, जो कि काफ़ी ज़्यादा ही टेंशन में होता है, मतलब लिटरली काफ़ी ज़्यादा ही टेंशन में। हम देखते हैं कि इकादा को कोई कुछ बताता है जिससे हमारा इकादा काफ़ी परेशान हो जाता है। और इसके बाद सीन चेंज होता है एंड हम देखते हैं सीरन को, जिसके हाथ पे पट्टी बंधी हुई होती है। एंड तभी वहाँ पे आता है हमारा इकादा। इकादा सीरन को ऐसे देखकर पूछता है ये किसने किया? वही बंदा बताता है कि ये एक कागुरा नाम की बंदे ने किया था और जो दूसरा बंदा था जिसके इसमें हाथ था वो था Boruto. एंड ये सुनकर हमारा इकादा काफ़ी ज़्यादा ही गुस्सा हो जाता है और इसी के साथ हमारा आज का ये एपिसोड ख़त्म होता है। तो okay guys, that's all for today. मैंने अपना पूरा बेस्ट दिया एपिसोड को शॉर्ट रखने का। खैर तो आज का ये वीडियो यहीं पे ख़त्म होता है, मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए सायोनारा शीता।